और हमारे साथ JDU के वरिष्ठ नेता KC Tyagi जुड़ गए। आप सब बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। जो ये बेंगलुरु में बैठक शुरू हो गई है, हमारा सवाल यही समझना है कि विपक्षी एकता कितनी कारगर होगी। अब बिहार का आप मसला ले लीजिए, JDU RJD साथ आए तो जो छोटे दल हैं जैसे चिराग पासवान, जीतन मांझी, उपेंद्र कुशवाहा बीजेपी के साथ चले गए। आपका आंकलन?
नहीं निधि जी, ये 96 में जब अटल बिहारी वाजपेयी जी चौदह दिन के बाद वापिस आ गए थे, तब एनडीए बना था पहली बार और इसके संस्थापक सदस्यों में शिवसेना, अकाली दल और समता पार्टी शामिल थी। हम we were the founder member of the party. एक नेशनल एजेंडा फिर हम लोगों ने 1988 में बनाया। अब आपको मैं बताना चाहता हूं, तब शिवसेना में बाल ठाकरे और उद्धव ठाकरे थे, आज शिंदे हैं। अकाली दल में प्रकाश सिंह बादल थे, आज अटवाल हैं। समता पार्टी में जॉर्ज फर्नांडीज और नीतीश कुमार थे, आज उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी हैं। तब रामविलास पासवान थे, आज चाचा भतीजा हैं। तब टीडीपी में सबसे बड़े नेता चंद्रबाबू नायडू थे, आज वाई एस चौधरी हैं। तब बीएसपी में मायावती जी थी गठबंधन के साथ, आज ब्रजेश पाठक, राजभर और चौहान हैं। तब जम्मू कश्मीर के नेता फारूक अब्दुल्ला साहब थे, मुफ्ती मोहम्मद सईद थे, आज बुखारी और लोन है, पता नहीं आप पहचानती हैं कि नहीं है। TMC में ममता दीदी थी, अब शुभेंदु अधिकारी हैं।
जी। जी।
तो हमारे यहां से जो टूट फूट होके गई है वो अब इनके गठबंधन में शामिल हो गए। नंबर एक, नॉर्थ ईस्ट की 18 पार्टी हैं और सीट हैं कुल 8, जो कल के इनके कार्यक्रम में हिस्सा होंगे। हमें प्रसन्नता है कि हमने जहां से शुरू किया था हम वहां से आगे बढ़े हैं। पटना प्लस में हम हैं। पटना में 15 पार्टियां इकट्ठी हुई थी और जिसको हमने बुलाया था वही आए थे। एक और चीज मैं निधि जी क्लियर कर दूं, हमने बीजेडी को नहीं बुलाया था, हमने टीआरएस को नहीं बुलाया था, that is BRS nowadays, हमने वाईएसआर को नहीं बुलाया था, हमने टीडीपी को नहीं बुलाया था, हमने अकाली दल को नहीं बुलाया था। और हमारा उसके बावजूद भी ये मानना है कि अपने अपने राज्यों में अगर ये बीजेपी को हराते हैं तो वो भी महागठबंधन प्लस है, इसलिए वो लड़े। एक तो हमने सबसे बड़ा काम जो हमारे जरिए हुआ है, हमारे नेता नीतीश कुमार के जरिए हुआ है कि थर्ड फ्रंट खत्म हो गया। शुरुआती दिनों में ममता दीदी, केजरीवाल जी और वाई एस आर, केसीआर मिलकर के थर्ड फ्रंट बना रहे थे। नीतीश कुमार जी के प्रयासों से 23 जून को पटना में Congress पार्टी के बराबर में ये तीनों पार्टियां बैठी और जो कॉन्ट्राडिक्शन जिसका जिक्र हमारी विरोधी पार्टी करती है, अध्यादेश को लेकर के, तो नीतीश कुमार ने क्षेत्रीय दलों के मुख्यमंत्रियों ने केजरीवाल जी को पहले ही सपोर्ट कर दिया था कि इस अध्यादेश के खिलाफ हम वोट करेंगे।
ठीक, ठीक है, आपने एक बहुत बड़ी बात कही कि थर्ड फ्रंट खत्म हो गया, अब दो खेमे आमने सामने हैं सर, लेकिन जो हमारा विपक्ष का आप लोगों का खेमा है, अगर हम उसकी आंख समझना चाहूं, NCP के भी दो हिस्से हो गए। आप शरद पवार देखिए आज बैठक में नहीं आ रहे हैं, वो कल आएंगे, आज वो अजीत पवार से मिले हैं, तो ये मजबूती को लेकर सवाल उठ रहे हैं, आप क्या कहेंगे?
ये निधि जी, जब हम गैर कांग्रेसी गठबंधन के हिस्से थे तब इंदिरा जी हमारी पार्टियां ऐसी तोड़ लिया करती थी, कोई पार्टी नहीं बचती थी। जनसंघ भी टूटी, स्वतंत्र पार्टी टूटी, लोकदल टूटा, सोशलिस्ट पार्टी टूटी और अपने में वो समा लेती थी। तो 300 की इंदिरा गांधी थी 1971 में, हमने 77 में उनको भी हरा दिया। 400 के Rajiv Gandhi थे 1984 में, 89 में उनको हरा दिया। जो 303 वाले हैं उनको भी इस बार हम 2025 में हराएंगे, संख्या बल 24 में हराएंगे। संख्या बल से कोई फर्क नहीं पड़ता। It is the credibility among the masses.
ठीक है, आप
जनता के अंदर आपकी साख दिन पे दिन घट रही है।
ठीक है, आपका ये कहना है, लेकिन अभी जेपी नड्डा ने कहा है आप लोग 26 हैं और हमारे तो 38 हो गए हैं, 30 भी नहीं 38 दल हैं, तो ये संख्या का लोगों के मनस्थिति पे असर नहीं पड़ेगा, आपको लगता नहीं है ये?
वो नाम बताएं निधि जी, अभी मैंने आपको बताया ना, 18 पार्टी, सिक्किम Congress के 4 हिस्से हैं, मणिपुर की 5 पार्टी हैं, नागालैंड में एमपी एक है, पार्टी 4 हैं, अरुणाचल में लोकसभा सीट एक है, पार्टी 2 हैं। तो ऐसे कृत्रिम बना रहे। अब 4 पार्टी तो जनता दल से टूट के गई हैं, जीतन राम मांझी की, उपेंद्र कुशवाहा जी की, पारस गुट की, चिराग गुट की और सानी गुट की, 5 तो हमारे यहां से गई हैं।
जी
4 जो हैं यूपी में मायावती से टूट के गए हैं। ये दोनों राजभर की पार्टी।
बिल्कुल बिल्कुल, आप ओपी राजभर चले गए। बहरहाल छोटे दलों को बीजेपी साथ करे, लेकिन आपने अहम बात ये कही है कि किस तरह से अब थर्ड फ्रंट नहीं है, विपक्ष मजबूती से एकजुट होता जा रहा है और अब एक आमने और सामने की लड़ाई होगी 2024 की।
हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद KC Tyagi हमसे बात करने के लिए सर।